उत्तर प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू करने की तैयारी जोरों पर है। इसी क्रम में यूपी स्टेट लॉ कमीशन ने एक ड्राफ्ट तैयार किया है और जिसको जल्द ही कानून की शक्ल दी जा सकती है। पहले से ही जनसंख्या नियंत्रण कानून को लेकर अलग-अलग पक्ष अपने-अपने तर्क सामने रखते रहे हैं। समर्थन में लोग यह कहते हैं कि जो संसाधन उपलब्ध हैं वह सीमित हैं और बढ़ती अनियंत्रित जनसंख्या इन संसाधनों को एक दिन खत्म कर देगी। वहीं दूसरा पक्ष इसे कुदरत का कानून बताकर किसी भी तरह के हस्तक्षेप को सर्वथा वर्जित बताता रहा है। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के संभल से समाजवादी पार्टी के सांसद शफीकुर रहमान का वक्तव्य सुर्खियों में रहा, जिसमें उन्होंने यह कहा था कि जो जनसंख्या है, जो आबादी बढ़ती है, यह कुदरत का कानून है और इसमें हस्तक्षेप करने का हक किसी को भी नहीं है। जनसंख्या नियंत्रण करने वाले कानून जो बन सकता है उसका यह ड्राफ्ट आज ही सामने आया है, तो आगे इस पे और भी राजनीति होने की पूरी उम्मीद है। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस चर्चा में। आज हम बात करेंगे Uttar Pradesh population control stabilization and welfare bill 2021 की। तो क्या-क्या हैं इसके प्रावधान जिसको लेके अभी से राजनीति शुरू हो गई है। देखते हैं कि इस ड्राफ्ट में क्या-क्या प्रपोज किया गया है, एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसका उद्देश्य क्या है। इस बिल का उद्देश्य है उत्तर प्रदेश में जनसंख्या का नियंत्रण, उसको स्थिर करना तथा दो child policy, two child norm को इम्प्लीमेंट करना, उसको प्रमोट करना। इसमें कहा गया है कि हमारे संसाधन सीमित हैं और जो बुनियादी आवश्यकताएं हैं वो हर नागरिक के लिए सुलभ हो, इसके लिए ज़रूरी है कि दो child norm, two child norm को अपनाया जाए। आगे इसमें कहते हैं कि खाद्यान्नों की सस्ते दर पे उपलब्धता, साफ एवं सुरक्षित पीने के पानी की व्यवस्था, डिसेंट हाउसिंग, उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा की व्यवस्था, इलेक्ट्रिसिटी और पावर की घरेलू उपयोग के लिए अबाध सप्लाई, महिलाओं के हेल्थ के लिए अच्छी व्यवस्था तथा सिक्योर लिविंग मतलब सुरक्षित जीवन के लिए यह ज़रूरी है कि हम अपने संसाधनों पे बढ़ते हुए अनियंत्रित बोझ को कम करें। तो इसको भी इस उद्देश्य में शामिल किया गया है कि इन सब चीज़ों, इन सब बेसिक नेसेसिटीज़ की सुलभ उपलब्धता के लिए भी हमारा यह उद्देश्य है कि टू चाइल्ड नॉर्म को अपनाया जाए, उसे प्रोत्साहित किया जाए। अब इस ड्राफ्ट में मैरिड कपल किनको माना गया है? मैरिड कपल उनको माना गया है जिसमें लड़के की, वर की उम्र 21 वर्ष हो और वधू की उम्र 18 वर्ष हो कम से कम, उन्हें एक मैरिड कपल माना गया है। दूसरा, बच्चों की गिनती कैसे होगी? अगर एक पत्नी और एक पति है, ऐसी व्यवस्था है जहाँ पे दूसरा, दूसरी शादी नहीं की जा सकती, दूसरा विवाह नहीं किया जाता है, ऐसे में जो भी बच्चे जन्म होंगे उनको एक, एक कपल के यूनिट में काउंट कर लिया जाएगा। परंतु जहाँ पे पॉलीगेमी है, जहाँ बहुविवाह की परंपरा है, उनकी पर्सनल लॉ इसको अलाउ करती है, वहाँ पे इसकी गणना कैसी होगी, ये बड़ा रोचक है। इसमें इन्होंने कहा है कि यदि एक व्यक्ति है ए और उसने तीन शादियाँ की हैं, बी से, सी से और डी से, तो ए और बी से उत्पन्न बच्चे, ए और सी से उत्पन्न बच्चे, ए और डी से उत्पन्न बच्चे ए के बच्चों में काउंट होंगे। उदाहरण के तौर पे मसलन हम देखते हैं कि यदि एक व्यक्ति है ए और उसने शादी की है बी से, बी से उसकी एक संतान, वही व्यक्ति ए उसने शादी की है सी से, सी से उसकी दो संतान, और वही व्यक्ति है ए उसने डी से शादी की है और डी से उसके तीन संतान। तो ए के टोटल बच्चे हो गए एक प्लस दो प्लस तीन, मतलब ए के बच्चे तो हो गए छः, परंतु बी के रहे एक, सी का रहा दो, सी का रहा दो और डी का रहा तीन। तो इस तरह से इन बच्चों की काउंटिंग होगी। आगे हम देखेंगे कि इसमें इंसेंटिव और डिसइंसेंटिव के क्या-क्या प्रोविजंस हैं, वो बहुत महत्वपूर्ण हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें INCENTIVES के क्या-क्या प्रोविज़न हैं। अब हम बात करेंगे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ की, जो सरकारी नौकरी करते हैं, उत्तर प्रदेश की सरकारी नौकरी करते हैं। उसमें यदि कोई व्यक्ति अपना बंध्याकरण करा लेता है या अपने spouse का बंध्याकरण करा लेता है, पति नौकरी करता है तो पत्नी का करा देता है, पत्नी नौकरी करती है पति का बंध्याकरण करवा देता है, तो उनको क्या-क्या फ़ायदे होंगे। ये फ़ायदे मिलेंगे अगर दो बच्चों के बाद वो अपना स्टरलाइजेशन करवा लेते हैं या अपनी पत्नी या पति का स्टरलाइजेशन करवा लेते हैं। सबसे पहला, उन्हें एडिशनल दो इंक्रीमेंट मिलेंगे। अपने सेवा काल में उनके जितने भी इंक्रीमेंट होते हैं उसके अतिरिक्त दो एडिशनल इंक्रीमेंट उनको मिलेंगे। दूसरा, यदि वो कोई प्लॉट खरीदते हैं, कोई मकान बनाते हैं, कोई घर खरीदते हैं Housing Board से या हाउसिंग Development Authority से, तो उन्हें subsidy दी जाएगी। तीसरा है कि यदि वो कोई मकान खरीदते हैं, कोई प्लॉट खरीदते हैं या कोई घर बनाते हैं या बना हुआ घर खरीदते हैं, तो उन्हें सस्ती दरों पे लोन मिलेगा। चौथा, वो जो यूटिलिटीज़ के लिए बिल पे करते हैं, जैसे पानी का बिल हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी का बिल हो सकता है, हाउस टैक्स का बिल हो सकता है, उसमें उनको छूट मिलेगी। अगला है कि अगर उसमें पेरेंटल लीव की व्यवस्था की गई है, यदि कोई व्यक्ति बाप बनता है तो उसे एक साल तक छुट्टी मिलेगी और इस एक साल की अवधि का पूरा सैलरी उसे दिया जाएगा। अगला है नेशनल पेंशन स्कीम के अंतर्गत जो उनका एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन होता है उसको तीन परसेंट बढ़ा दिया जाएगा, उसमें तीन परसेंट की वृद्धि कर दी जाएगी। इसके अलावा उस उनके दंपति को भी फ्री हेल्थ फैसिलिटी और इंश्योरेंस कवरेज मिलेगा। इसके अलावा समय समय पे जो भी प्रिस्क्राइब किया जाएगा वो सारे बेनिफिट्स उनको मिलेंगे। आगे है इसी में कि यदि कोई व्यक्ति एक ही बच्चे के बाद अपना स्टेरिलाइजेशन करवा देता है या अपने दंपति का, अपने spouse का, पति या पत्नी का स्टेरिलाइजेशन करवा देता है, तो इन सब के अलावा उसको आगे और क्या-क्या बेनिफिट मिलेंगे। तो सबसे पहले हमने उसमें देखा था कि उनको दो इंक्रीमेंट मिल रहे थे एडिशनल अपने सेवा काल में।
उसके अलावा इनको दो इंक्रीमेंट और मिलेंगे, मतलब अगर एक बच्चे के बाद अगर वो इस पॉलिसी को मान लेते हैं तो उन्हें चार इंक्रीमेंट मिलेंगे अपने सेवा काल में। दूसरा है कि उस बच्चे को फ्री हेल्थ केयर फैसिलिटी मिलेगी 21 वर्ष तक, सब कुछ मुफ्त होगा तथा उसे इंश्योरेंस कवरेज भी मिलेगा। दूसरा, उसको प्रेफरेंस दी जाएगी, उस बच्चे को प्रेफरेंस दी जाएगी अगर वो किसी भी शैक्षणिक संस्था में अपना आवेदन करता है नामांकन के लिए तो उसे बाकी बच्चों पर प्रेफरेंस दिया जाएगा और इसमें आईआईएम और एम्स जैसे शैक्षणिक संस्थान भी शामिल हैं। तीसरा है कि यदि वो कोई गर्ल चाइल्ड है, जो एक बच्चा है, वो अगर वो लड़की है तो उसे स्कॉलरशिप मिलेगा फॉर हायर एजुकेशन। और इसमें आगे बात कही गई है कि एक ही बच्चा है, लड़की हो या लड़का, तो उसे ग्रेजुएशन तक की पूरी शिक्षा उसकी मुफ्त होगी। इतना ही नहीं, अगर एक ही बच्चा है तो उसे गवर्नमेंट जॉब्स में भी प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो अगर एक बच्चे की पॉलिसी पे कोई आता है तो उसे बहुत ज़्यादा फ़ायदे का इसमें सिफारिश की गई है। ये बातें तो मैंने बताई है आपको जो गवर्नमेंट जॉब में है। अब जनरल पब्लिक के लिए इसमें क्या-क्या फ़ायदे हैं। अगर कोई व्यक्ति दो बच्चों की पॉलिसी पे है और अपना बंध्याकरण करवा लेता है या अपनी दंपति का बंध्याकरण करवा लेता है तो उसे भी सॉफ्ट लोन दिया जाएगा। मतलब उसे कम दरों पे अगर वो कोई मकान खरीदता है, कोई प्लॉट बनाता है या कोई कंस्ट्रक्शन करना चाहता है तो उसे जो लोन मिलेगा वो सस्ती दरों पे उपलब्ध करवाई जाएगी। दूसरा है कि यहाँ उसे भी वाटर, इलेक्ट्रिसिटी और हाउस टैक्स जैसी सुविधाओं के उपयोग के लिए छूट मिलेगी। तीसरा है कि उसे भी अगर वो कोई नौकरी करता है तो उसे भी पिता बनने पर 12 महीने की पेड सैलरी लीव मिलेगी। मतलब वो छुट्टी पे जाएगा एक वर्ष तक, 12 महीने तक, और उसे उस दौरान की सारी सैलरी का भुगतान पूरा किया जाएगा। इसी में अगर कोई जनरल पब्लिक में से एक चाइल्ड पॉलिसी पे आता है, एक ही चाइल्ड के बाद, एक ही बच्चे के बाद अपना या अपनी दंपति का बंध्याकरण करवा लेता है, तो उसे कौन-कौन से फ़ायदे होंगे? सबसे पहले तो उस बच्चे की 21 वर्ष तक उसको हेल्थ केयर फैसिलिटी उसकी मुफ्त हो जाएगी और उसको इंश्योरेंस कवरेज भी मिलेगा। दूसरा है कि उसे भी तरजीह दी जाएगी, यदि वो अपना किसी शैक्षणिक संस्था में दाखिला करवाना चाहता है तो उसे भी दूसरे बच्चों के ऊपर तरजीह दी जाएगी। और इसमें एम्स और IIM, Indian Institute of Management जैसे बड़े शैक्षणिक संस्थान भी शामिल हैं, तो ये काफ़ी फ़ायदे वाली बात है। तीसरा है कि यदि वो कोई लड़की होती है तो उसे भी हायर स्टडीज़ के लिए स्कॉलरशिप मिलेगी। चौथा है कि उन्हें भी गवर्नमेंट जॉब में प्रेफर किया जाएगा। ये सब जो मैं बता रहा हूँ ये उन लोगों के लिए है जो लोक सेवक नहीं है, कोई सरकारी नौकरी में नहीं है, आम जनता है, उनको ये सहूलियतें मिलेंगी। इसमें एक और है कि यदि कोई कपल, कोई दंपति बिलो पॉवर्टी लाइन है और वो एक चाइल्ड की पॉलिसी पे आता है, मतलब एक चाइल्ड के बाद अपना या अपनी पत्नी का या पति का बंध्याकरण करवा देता है, ऐसी स्थिति में उसे अगर वो बच्चा लड़की हुई तो उसे एक लाख रुपए और अगर वो बच्चा लड़का हुआ तो उसे अस्सी हज़ार रुपये एक मुश्त सरकार द्वारा दिए जाएंगे। अब ये तो हो गई प्रोत्साहन की बात, इंसेंटिव की बात। अब इसमें देखते हैं कि इसमें डिसइंसेंटिव क्या-क्या हैं, वो बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि राजनीति आगे की उसी पे होने वाली है। कानून बन जाने के बाद और उसके लागू हो जाने के बाद यदि कोई व्यक्ति ये दो चाइल्ड नॉर्म को नहीं पालन करता है तो उसको गवर्नमेंट के द्वारा संचालित जो स्कीम होते हैं उनसे निकाल दिया जाएगा, बार कर दिया जाएगा। दूसरा, एक्ट चालू होने के बाद एक यूनिट में सिर्फ चार लोगों का राशन कार्ड हो सकता है। एक यूनिट में सिर्फ चार लोग ही एक राशन कार्ड में हो सकते हैं। दूसरा कि लोकल बॉडीज़ के जो चुनाव होते हैं उसमें उन्हें चुनाव लड़ने से रोक दिया जाएगा, इनएलिजिबल कर दिया जाएगा, अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। लोकल बॉडीज आप जानते हैं जो सरपंच का, मुखिया का या फिर म्युनिसिपल के ऐसे चुनाव जो होते हैं उस वो चुनाव वो अब नहीं लड़ पाएंगे इस कानून के लागू होने के बाद। गवर्नमेंट जॉब अप्लाई नहीं कर पाएंगे। यदि आप गवर्नमेंट जॉब के एस्पिरेंट हैं और आपने दो से ज़्यादा बच्चों को उत्पन्न किया है इस एक्ट के लागू होने के बाद, तो आप इनएलिजिबल हो जाएंगे, आप अयोग्य हो जाएंगे, तो आपको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलेगी। एक्ट के लागू होने के बाद कोई ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्वेंट है, लोक सेवक है, सरकारी नौकरी कर रहा है और उसने दो से ज़्यादा बच्चे कर लिए तो उसकी प्रमोशन नहीं होगी। इस कानून के लागू होने के बाद आप किसी भी प्रकार के गवर्नमेंट द्वारा दी जा रही subsidy को क्लेम नहीं कर सकते अगर आप दो चाइल्ड पॉलिसी को नहीं मानते, टू चाइल्ड नॉर्म को नहीं मानते। दो से अधिक बच्चे आपके हो जाते हैं तो आपको गवर्नमेंट द्वारा उपलब्ध कराई जा रही कोई भी subsidy का लाभ उत्तर प्रदेश में नहीं मिलेगा। किन किन परिस्थितियों में ये कानून लागू नहीं होगा मैं आपको बता देता हूँ कि यदि अगर दूसरी प्रेगनेंसी है और उसमें दो बच्चे हो जाते हैं तो वो, वो तो पहले से एक था और दूसरी प्रेगनेंसी थी तो दो हो गए, तो ये तीन हो गए, तो इस पर ये लागू नहीं होगा कानून, उसको दो ही माने जाएंगे, उसको माना जाएगा ये कंट्रावेंशन नहीं है, ये माना जाएगा कि ये ठीक है, इन्होंने इसकी पालना की है। दूसरा है कि एडॉप्शन पे ये लागू नहीं होगा। अगर आपके दो बच्चे हैं और आप दो बच्चे और एडॉप्ट कर लेते हैं तो उस पर ये लागू नहीं माना जाएगा। तीसरा है कि यदि पहला या दूसरा बच्चा कोई डिसेबल हो गया तो तीसरा बच्चा अगर आप करते हैं तो उस पर भी ये कानून का असर नहीं होगा। चौथा है कि अगर कोई एक पहले या दूसरे बच्चे की मृत्यु हो जाती है, उसके बाद आप थर्ड प्रेगनेंसी करते हैं और उससे कोई बच्चा उत्पन्न होता है तो उस पर भी, उसको भी इस कानून का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण बातें जो इस ड्राफ्ट में लिखी गई है और जिस तरह से योगी जी की कार्यशैली है, निश्चित रूप से मैं ये देखता हूँ कि आने वाले कुछ समय में ही यह ड्राफ्ट निश्चित रूप से कानून बन जाएगा और यह एक मेरे नज़र में एक सराहनीय प्रयास है। समय आ गया है कि जनसंख्या नियंत्रण के लिए और भी कठोर कानून बनाए जाएं। तो क्या भारत सरकार को भी एक ऐसा कानून नहीं लाना चाहिए जो पूरे देश में जनसंख्या नियंत्रण के लिए एक ही पॉलिसी बनाए और उसे लागू करे। जनसंख्या नियंत्रण कानूनों के अभाव में हमारे देश में उपलब्ध संसाधनों पर पड़ रहे बोझ को कम करने का समय आ गया है, ताकि बेसिक नेसेसिटीज़, बेसिक फैसिलिटीज़ हर नागरिक तक सुलभ हो। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यूपी सरकार का यह प्रयास आपको कैसा लगा तथा क्या भारत सरकार को भी ऐसा जनसंख्या नियंत्रण कानून अब बना देना चाहिए जो कि पूरे देश में लागू हो। मिलते हैं किसी अन्य टॉपिक के साथ किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।